तथाकथित आधुनिक विज्ञान के युग में मनुष्य जैसे जैसे भौतिक सुविधा संपन्न साधनों का दास बनता जा रहा है और प्रकृति से दूर होता जा रहा है, वैसे वैसे वह अनेक नए नए भयंकर रोगों जैसे कैंसर, एड्स आदि नए रोगों का शिकार होने लगा है। उसके जीवन में महत्वाकांक्षाएँ बढ़ जाने के कारण तनाव और चिंता के घर कर जाने के लिए, जिसमें उच्च रक्तचाप, अनिद्रा, हृदय रोग, मधुप्रमेह आदि से उसका पीड़ित होना एक आम बात सी हो गई है। वर्तमान में प्रतिस्पर्धा के कारण मानव के पास भोजन का समय नहीं है। आपसी सहमति ना होने के कारण परिवार टूटने के कगार पर है। अपनी अनेक कुंठाओं से मुक्त होने के लिए व्यक्ति होटलों में, क्लबों में जाकर शराब, सिगारेट और नाच गान में देर रात तक डूबा रहता है और सामान्य व्यक्ति प्रदूषित वातावरण में अपना स्वास्थ्य को चौपट कर रहा है। स्वस्थ जीवन के लिए निश्चय ही प्राकृतिक रूप, नियमित आहार, विहार, सोना, जागना आवश्यक होता है। आज की बढ़ती हुई महंगाई और अप्राकृतिक मिलावटी भोजन की स्वास्थ्य की विनाश करने के कगार पर है। सबसे ज़्यादा खतरनाक है कि लोग व्यापक चिकित्सा पद्धति की विषैली तेज दवाइयाँ जिन्हें खाकर क्षणिक राहत तो मिलती है, लेकिन रोग दिनों दिन बढ़ते जाते हैं। इन भयंकर समस्याओं को निकलने का कोई रास्ता जब नहीं रहता है और व्यक्ति रोग से लड़ते लड़ते धन और बल का विनाश कर बैठता है, तब उसे याद आता है कि बिना दवा के रोग मुक्त करने की अटूट पद्धति प्राकृतिक चिकित्सा और राम नाम एक चिकित्सा पद्धति ही नहीं बल्कि जीवन जीने की सरल पद्धति भी है। जनसाधारण इन महत्वपूर्ण प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति से स्वास्थ्य की किरणें पाने के लिए फिर से आकर्षित हो रहा है। इसी ध्यान में रखते हुए इन्हें उचित मार्गदर्शन देने के लिए कोई सर्वांगित सरल प्राकृतिक उपचार की आवश्यकता आज अनुभव की जा रही है। इस कमी को पूरा करने के लिए प्राकृतिक आयुर्विज्ञान की सरल पद्धति लोगों को कैसे प्राप्त हो, उस प्रकार का चिंतन, उस प्रकार की चीज़ें आज आपके सामने प्रस्तुत की जा रही हैं। प्रस्तुत प्राकृतिक उपचार की रानी प्रमुख पद्धतियों की अतिरिक्त योगासन, प्राणायाम, भोजन, दिनचर्या, रात्रिचर्या संबंधित समुचित ज्ञान के सागर को गागर में बंद कर आपके सामने प्रस्तुत किया गया है। इसका समुचित लाभ उठाकर न सिर्फ स्वयं अपने स्वास्थ्य की रक्षा करें, बल्कि अपने परिवार और इष्ट मित्रों को भी स्वास्थ्य रक्षा, स्वास्थ्य लाभ के उचित सहयोग दे सकेंगे। यही नहीं, जन्मदिन, शादी के अवसर पर अमूल्य भेंट की तरह इसको सबके सामने प्रवचन के रूप में या फिर सीडी के रूप में भी आप इसको दे सकते हैं। आपके अपार स्नेह एवं प्यार के कारण प्राकृतिक चिकित्सा के प्रचार प्रसार के निरंतर वृद्धि हो रही है। समाज के स्वास्थ्य बनने में इसका महत्वपूर्ण योगदान है। आप सभी मेरे अथक प्रयासों की बुरी बुरी प्रशंसा की है। आप सभी का, आप सभी धन्यवाद के पात्र हैं। इस सभी विद्वान सहयोगी का हृदय से धन्यवाद देता हूँ, जिन, जिन्हों के सहयोग देकर मुझे ये सफलता प्राप्त हुई है। अतः एक निवेदन है, इसमें कई त्रुटि अशुद्धि रह जाना स्वाभाविक है। इन्हें सहृदय सुधार कर अपने अनमोल सुझावों को मुझे अवगत कराते रहिए और मुझे अनुग्रहित कराते रहिए। Doctor Sunil Mehta.